आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, 10 नवंबर को 8 नोटिफिकेशन आई है और इससे 3B और GSTR-1 पूरी तरह बदल गई हैं। उनका जो प्रोसेस है सब कुछ बदल गया है इन 8 नोटिफिकेशन से। तो अगर आपको पूरी डिटेल चाहिए कि इन 8 नोटिफिकेशन में है क्या, तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है लेकिन पूरी जानकारी आपको एक ही वीडियो में मिल जाएगी और कोई वीडियो देखने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी इस वीडियो के बाद। ये जो ये 8 नोटिफिकेशन आई है, जरा इनके बारे में समझते हैं। पहली नोटिफिकेशन नंबर है 81। इसे जरा ध्यान से समझना। आपको पता है कि भैया जो ये 3B को क्वार्टरली करने वाले हैं, इसके लिए इन्होंने सेक्शन को चेंज करा था और वो जो हमारा सेक्शन था वो था सेक्शन 39, क्योंकि 39 से ही 3B जाती है, तो सेक्शन 39 1 को चेंज करा था, 2 को चेंज करा था और 7 को चेंज करा था। तो यहां पर इन्होंने क्या करा, नोटिफिकेशन नंबर 81 से इन्होंने क्या करा, इन तीनों सेक्शंस को, ठीक है ना, सेक्शन 39, 1, 2 और 7, इन्हें नोटिफाई कर दिया कि भैया ये अब एप्लीकेबल हो जाएंगे 10 नवंबर 2020 से। तो ये जो हमारे फाइनेंस एक्ट में चेंज हुआ था उन्होंने इसे इफेक्टिव कर दिया है कब से, 10 नवंबर। सर ये तीनों सेक्शन कहते क्या है? जिन लोगों ने हमारी पेन ड्राइव परचेज कर रखी है उन्हें हमने दिया हुआ है, जब हमने सेक्शन 39 पढ़ाया है उसमें ये तीनों सेक्शन हमने बताए हैं। अगर अभी तक आपने पेन ड्राइव परचेज नहीं करी है तो आप हमारी पेन ड्राइव परचेज कर ले, अभी दिवाली ऑफर चल रहा है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। बेसिकली ये सेक्शन ये कहते हैं कि भैया अब जो है ना कुछ लोग अपनी जो 3B है वो क्वार्टरली भी फाइल कर पाएंगे और जो पेमेंट है वो मंथली करनी पड़ेगी। ये दोनों सेक्शन इस बारे में बात करते हैं। आगे की बात करते हैं। आगे इन्होंने क्या करा, रूल नंबर, जैसे ही 3B और 1 में चेंजेस हुए तो रूल को तो चेंज करना ही पड़ेगा ना, तो इन्होंने नोटिफिकेशन नंबर 82 से कुछ रूल्स को चेंज करा। पहला रूल नंबर चेंज करा 59। पहले क्या होता था कि रूल नंबर 59 में लिखा होता था कि आपको GSTR-1 भरनी है, लेकिन यहां पर इन्होंने स्पेशली लिखा कि भैया अब आपको जो GSTR-1 है वो मंथली भी कर सकते हो और क्वार्टरली भी। पहले जो क्वार्टरली वर्डिंग थी वो वहां पर नहीं थी, रूल 59 में इन्होंने चेंज करा, क्योंकि पहले जो क्वार्टरली होती थी वो सेक्शन 148 से हो रही थी, लेकिन अब इन्होंने ये रूल के अंदर चेंज करा। अब यहां पर इन्होंने क्या कहा कि भाई जो व्यक्ति जो व्यक्ति क्वार्टरली 3B फाइल करेंगे, अब जो व्यक्ति क्वार्टरली 3B वाले हैं उन्हें मैं एक नाम से बुलाऊंगा, उनका वो नाम होगा सेक्शन 39(1 का प्रोविजो।
ठीक है ना, जो सेक्शन 39(1 के प्रोविजो में है उन लोगों को 3B क्वार्टरली फाइल करनी है, ठीक है ना। तो जो लोग 39(1 के प्रोविजो से 3B क्वार्टरली फाइल करेंगे तो उन लोगों के लिए इन्होंने एक फैसिलिटी दी है। किस चीज की फैसिलिटी दी है? इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी। तो उन्होंने इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी की बात की गई है कि भैया क्योंकि तुम 3B क्वार्टरली करोगे तो जो तुम्हें इनवॉइस फर्निश करने हैं तो आप इस फैसिलिटी का यूज करके आप फाइल कर देना, ठीक है जी। और इसके बारे में इसकी चर्चा की गई है। अब यहाँ पर हम पूरे रूल को डिस्कस नहीं करेंगे, जो मेन मेन रूल है वो डिस्कस करेंगे। सर पूरा रूल कब डिस्कस करोगे? भैया पूरा रूल जो हो ना, इसके लिए हमने क्या करा है, वेबिनार रखा है। जो ये हमारा वेबिनार है ये 22 नवंबर को है। तो ये जो आठों की आठों नोटिफिकेशन आई है हम ये सारी की सारी डिस्कस करेंगे नए प्रोसेस को। तो अगर किसी ने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो इस नंबर पे रजिस्ट्रेशन करा लेना, जिससे कि आप पूरे वेबिनार का फुल मजा ले लो। जिन लोगों ने पेन ड्राइव ली है वो टेंशन बिल्कुल ना ले, इस वेबिनार की रिकॉर्डिंग अगर अच्छी हो गई तो हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। चलिए अब आगे की बात करते हैं। आगे किस चीज की बात करते हैं, इन्होंने क्या करा है, रूल नंबर 61 में ही ड्यू डेट दे दी कि जो ये 3B की जो ड्यू डेट होती है वो हमें हर बार बतानी पड़ती है। तो इन्होंने रूल नंबर 61 के अंदर ही ड्यू डेट्स को बता दिया कि भाई हमारी जो ड्यू डेट्स रहेंगी 20, 22, 24 वो हैं, आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि आपको ये चीज़ पहले से ही पता है। अब यहाँ पर इन्होंने एक बात और बोली है कि जो टैक्स तुम्हें मंथली पेमेंट करना है उसकी जो पेमेंट की डेट होगी वो 25 तारीख होगी। यहाँ पर इन्होंने 20 तारीख नहीं बोला है, क्या बोला है, जो आप PMT 06 से टैक्स की पेमेंट करोगे तो उसकी डेट इन्होंने क्या करी है, 25 तारीख करी है। ये इन्होंने थोड़ा सा रिलैक्स दिया है। क्या सर ये सारी अपडेट आप हमें दिसंबर एडिशन में दोगे? बिल्कुल, जो हमारा दिसंबर एडिशन की मैगजीन आएगी, जो दिसंबर एडिशन की मैगजीन आएगी सारा का सारा समराइज करके आपको देंगे। तो अगर किसी ने अभी तक वेबिनार तो ज्वाइन कर लिया लेकिन मैगजीन्स नहीं लिए तो मैगजीन भी सब्सक्राइब करा ले, अभी उस पर डिस्काउंट चल रहा है। सबको नवंबर का एडिशन मिल गया होगा। अब बात करते हैं जी ये रूल 61 ए क्या आया। जो ये 3B है ना क्वार्टरली, ये ना ऑप्शनल है, ये मैंडेटरी नहीं है। तो इन्होंने क्या कहा है कि इसे फर्निश करने के लिए हम आपको एक मैनर देंगे कि आप 3B कैसे ऑप्शनल लोगे। तो उस मैनर की जो चर्चा की गई है वो की गई है रूल 61 ए में कि जिन लोगों को 3B किसके लिए 39(1 का प्रोविजो, उसके लिए जिस व्यक्ति को क्वार्टरली लेनी है तो वो व्यक्ति, हम आपको रास्ता बता रहे हैं कि कैसे आप लोगे, उस मैनर को रूल 61 ए में इन्होंने बताया है।
और क्या है सर, रूल में ऐसे काफी चीजें, पूरी चीजें बताई नहीं जा सकती, मैंने मेन मेन बता दी। चलिए अब चलते हैं हम अगली नोटिफिकेशन में। अब अगली नोटिफिकेशन हमारी क्या है, अगली नोटिफिकेशन को और ध्यान से पढ़िएगा। अगली नोटिफिकेशन क्या है, GSTR-1 की डेट। GSTR-1 की डेट, सर डेट तो पता ही है हमारे को GSTR-1 की, लेकिन भैया इन्होंने दोबारा GSTR-1 की डेट दी है और जो इनकी पिछली नोटिफिकेशन थी उसे वापस लिया है। क्या डेट दी है कि भैया GSTR-1 वैसे तो तुम्हें 11 तारीख को ही भरनी है, लेकिन, लेकिन यहां पर ध्यान रखना, जो व्यक्ति अपनी, जो व्यक्ति अपनी जो 3B है वो क्वार्टरली फाइल कर रहा है, कौन से वाले व्यक्ति, 39(1 के प्रोविजो वाले, उन लोगों के लिए जो GSTR-1 की जो डेट होगी, क्योंकि वो तो GSTR-1 जनरली क्वार्टरली फाइल करेंगे, तो उनकी डेट 13 तारीख होगी। लेकिन ये 13 तारीख किसके लिए होगी ध्यान रखना, जिन लोगों ने 31(1 का प्रोविजो लिया है, क्वार्टरली 3B ली है, तो उनके लिए GSTR-1 की डेट 13 तारीख होगी। देखो ये सारी नोटिफिकेशन ना कल आई है, तो जितनी अभी तक हमें समझ आई है हमने उस हिसाब से आपको बता रहे हैं। अगर कुछ भी आपको गलत लगे तो कमेंट बॉक्स में करना, और अगर सही लगे तो भी बताना कि आपका व्यू क्या है। अगर और कोई क्लैरिफिकेशन आती है हम आपको जरूर बताएंगे। आगे चलते हैं, आगे अगली नोटिफिकेशन है नोटिफिकेशन नंबर 84। ये किसके लिए है? ये उनके लिए है कि भाई जो 39(1 के अंदर अपनी रिटर्न 3B लेंगे क्वार्टरली, तो उन्हें कैसे करना है। तो पहली बात तो जिनकी टर्नओवर अप टू 5 करोड़ है वही ले पाएंगे, और उनके लिए भी ऑप्शन लेने के लिए इन्होंने क्या बोला कि आपको कुछ मेहनत करनी पड़ेगी। सर क्या मेहनत करनी पड़ेगी जरा हमें बता दो। इन्होंने कहा है कि आप अपनी जो रिटर्न्स है वो टाइम से अगर फाइल कर देते हो, अगर आप अपनी रिटर्न्स टाइम से फाइल कर देते हो, मतलब कि अक्टूबर की रिटर्न 30 नवंबर से पहले फाइल कर देते हो, तो यहां पर जो ऑप्शन सिलेक्ट करना है पोर्टल आपको अपने आप ऑप्शन दे देगा। और अगर आपको वो ऑप्शन अच्छा ना लगे, वो ऑप्शन अच्छा ना लगे तो वो 5 दिसंबर से लेकर 31 जनवरी तक आप उसे चेंज भी कर सकते हो। तो जो लोग अपनी रिटर्न्स को टाइम से फाइल करेंगे तो पोर्टल उसके लिए ये फेवर करेगा कि उसके लिए सारे ऑप्शंस अपने आप ही बता देगा, उसका डीम्ड अपने आप ही मान लिया जाएगा। लेकिन मानने के बाद अगर आप चेंज करना चाहते हो तो उसे चेंज भी कर सकते हो। तो नोटिफिकेशन नंबर 84 उनके लिए है जो थ्री बी, जो 3B ऑप्शनल है क्वार्टरली, जो लेना चाहते हैं उनके लिए। अब आते हैं नोटिफिकेशन नंबर 85 पर। 85 किसकी बात करता है भैया? 85 में हमने आपको पहले भी बताया था कि ये 35% टैक्स की बात करता है कि 35% टैक्स आपको पे करना है। हमने अपनी मैगजीन में भी दिया था नवंबर एडिशन में विद एग्जांपल। अब इन्होंने क्लैरिफाई कर दिया कि भैया किस केस में आपको वो 35% जमा नहीं कराना। तो ये 35% की बात करता है, इसके बारे में डिटेल में अलग से सेपरेट वीडियो मैं बनाने की कोशिश करूंगा। और ये कब से आया है प्रोविजन? ये 1 जनवरी 2021 से आएगा 35% वाला। अब अगली नोटिफिकेशन क्या है?
अगली नोटिफिकेशन क्या है कि नोटिफिकेशन नंबर छिहत्तर को विड्रॉ कर लिया है, ठीक है ना। जो 3B की जो डेट्स थी, जब इन्होंने रूल में ही डाल दी, जो रूल में ही इन्होंने डेट्स को डाल दिया, तो इन्होंने यहां से नोटिफिकेशन नंबर छिहत्तर को विड्रॉ कर लिया। जो मैंने पहले बोला था ना GSTR-1 की डेट्स को विड्रॉ करा, वो नहीं था, नोटिफिकेशन नंबर छिहत्तर से इन्होंने 3B की डेट्स को विड्रॉ करा है। अब उसके बाद क्या, नोटिफिकेशन नंबर 87, इन्होंने नोटिफिकेशन नंबर 87 में ITC 04 की जो डेट है वो इन्होंने बढ़ा दी है, ठीक है। पहले इसकी डेट 25 अक्टूबर होती थी, इसके लिए इन्होंने 30 नवंबर डेट कर दी है कि ITC 04 आप कर सकते हो। और जो नोटिफिकेशन नंबर 88 आई है ई इनवॉइसिंग की, उसमें इन्होंने चेंज करा है 500 करोड़ की जगह पे वर्ड करा है 100 करोड़। तो इन्होंने ये मेजर चेंजेस इन नोटिफिकेशन से करे हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छे से समझ आई होगी। अगर वीडियो अच्छे से समझ आई है, सारी नोटिफिकेशन क्लियर हुई है, तो यहाँ पर लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर दिवाली का ऑफर अभी तक किसी ने एक्सेप्ट नहीं करा है तो दिवाली का ऑफर ले लीजिएगा। पेन ड्राइव, मेंबरशिप, मैगजीन सब पर डिस्काउंट है और वेबिनार के लिए भी अपना रजिस्ट्रेशन करा लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। आप सब लोगों को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। अपनी दिवाली अच्छे से मनाएं, अपनी फैमिली के साथ मनाएं, आपका धन बहुत ज्यादा बढ़े और मान सम्मान सब बढ़े, सारी चीजों में आपकी वृद्धि हो, यही मेरी ईश्वर से कामना है। Thank you for watching.